नमस्कार। जिस फिल्म का प्रचार हमारे प्रधानमंत्री ने किया, जिस फिल्म का प्रचार भारतीय जनता पार्टी की सरकार के कई कैबिनेट मंत्रियों ने किया, जिस फिल्म को भारत का इतिहास बताकर अंधभक्तों और भाजपा आईटी सेल ने भारत की जनता की आंखों में धूल ही नहीं बल्कि लाल मिर्ची झोंक दी, वो फिल्म आज भारत के लिए इंटरनेशनल बेइज्जती की वजह बन रही है। जी हां, हम बात कर रहे हैं विवेक अग्निहोत्री की और अनुपम खेर वाली फिल्म द कश्मीर फाइल्स की। इस वीडियो में हम इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। इसके साथ ही बताएंगे कि अनुपम खेर ने इस पर क्या जवाब दिया है और फिर बात करेंगे असदुद्दीन ओवैसी की। उन्होंने दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को बहुत ही जबरदस्त तरीके से घेरने की कोशिश की है और ऐसे सवाल पूछे हैं जिन पर केजरीवाल कभी भी मुंह नहीं खोलेंगे। और इसके बाद आपको बताएंगे एक ऐसी खबर जिसको सुनने के बाद एक बार फिर से आप बोलेंगे thank you Modi ji, thank you Modi ji. ये थैंक यू मोदी जी वाला पोस्टर याद है आपको? काला कोट, सफेद दाढ़ी, साथ में लिखा हुआ मुफ्त वैक्सीन के लिए थैंक यू मोदी जी। बीबीसी की रिपोर्ट में पता चला है कि इस फालतू की पोस्टरबाजी में मोदी जी ने जितना पैसा उड़ा दिया उतने में कम से कम कई लाख लोगों को वैक्सीन मुफ्त में लगाई जा सकती थी। पूरी कहानी जब आप सुनेंगे तो एक बार फिर से आप बोलेंगे थैंक यू मोदी जी। अब यह खबर आपको गोदी मीडिया कभी नहीं दिखाएगा, इसलिए देश को गोदी मीडिया के जहरीले प्रकोप से बचाने के लिए जरूरी है कि स्वतंत्र मीडिया संस्थान मजबूत हो। आपको यदि हमारा काम पसंद आता है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया करिए। इसके साथ ही इस बार कोड को स्कैन करके आप हमारी आर्थिक मदद भी कर सकते हैं। सबसे पहले इस वीडियो को ध्यान से देखिए और आवाज पर गौर करिए, कौन बोल रहा है।
आतंक के आकाओं पर कार्रवाई करने के बजाय हिंदुओं पर आतंकी होने का लेबल चिपकाने की साजिश।
अब आप समझ गए होंगे हमारे मोदी जी बोल रहे हैं। इस रैली में प्रधानमंत्री ने कहा कि कांग्रेस के डिवाइड एंड रूल पॉलिसी की वजह से, यानी बांटो और राज करो की पॉलिसी की वजह से गुजरात को बहुत सफर करना पड़ा। अब गुजरात के जो नौजवान हैं वो ये सोच के परेशान हैं कि हम जब से पैदा हुए तब से तो भाजपा का ही शासन देख रहे हैं, फिर कांग्रेस वालों ने कब डिवाइड रूल ला-, लागू कर दिया। अब ये बात किसी को भी नहीं समझ में आ रही कि 27 सालों से भाजपा सत्ता में है, मगर फिर भी बार-बार बोल रहे हैं कि कांग्रेस ने गुजरात को पीछे कर दिया, पीछे कर दिया। चलिए अभी एक छोटा सा वीडियो bharatjodoyatra का भी देख लीजिए। ये तस्वीर भी आपको गोदी मीडिया कभी नहीं दिखाएगा। एक तरफ प्रधानमंत्री की रैलियों में खाली कुर्सियां हैं, फिर भी गोदी मीडिया मैनेज करके आपको 24 घंटे उनका चेहरा क्रीम पाउडर लगा के दिखाता रहेगा, लेकिन विपक्ष के नेता के साथ चल रही लाखों की भीड़ गोदी मीडिया के कैमरे में नहीं घुस पाती है। पहले बात कर लेते हैं कश्मीर फाइल्स की, इसके बाद आपको असदुद्दीन ओवैसी का ताबड़तोड़ भाषण सुनाएंगे जिसमें उन्होंने अरविंद केजरीवाल को बिना निरमा पाउडर के ही धो दिया। पहले ये ट्वीट देख लीजिए। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने इसे ट्वीट किया है और तंज किया है कि पिक्चर अभी बाकी है। पोस्टर पर लिखा है कि वंशवाद पर छाती कूटने वाले अंधभक्तों ये भी देख लो।
अब बात करते हैं चेहरा चमकाने की। अरे फेयर एंड लवली लगा के नहीं भाई, पोस्टर लगा के। कोरोना वैक्सीन को लेकर जो पोस्टरबाजी आप सारे पेट्रोल पंप और चौराहों पर देखते थे, जिसमें बड़ी-बड़ी तस्वीरें प्रधानमंत्री जी की लगाई जाती थी और बड़ा-बड़ा लिखा होता था कि फ्री वैक्सीन देने के लिए, मुफ्त वैक्सीन देने के लिए thank you Modi ji. BBC ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि आरटीआई से जानकारी मिली है, थैंक यू मोदी जी बोलने में bjp शासित राज्यों ने 18 करोड़ 3 लाख से अधिक खर्च कर दिया। एक बार फिर से सुन लीजिए, थैंक यू मोदी जी पर खर्च हुआ 18 करोड़ 3 लाख नवासी हजार दो सौ बावन रुपए। है ना जबरदस्त बात। अब लगभग 18 करोड़ 4 लाख में वैक्सीन के एक डोज की कीमत का भाग दे लीजिए, पता चल जाएगा कि कितने लाख लोगों को और वैक्सीन लगाई जा सकती थी यदि ये फालतू की पोस्टरबाजी न होती, चेहरा न चमकाया जाता। कुछ ही दिन पहले प्रधानमंत्री जी बोल रहे थे कि मैं चाहता तो मैं अपना चेहरा चमका सकता था, मगर मैंने प्रचार प्रसार नहीं किया। वाह क्या बात है। अब उनकी इसी बात पर यदि उनकी आलोचना की जाए तो कहेंगे कि लोग हमको गरियाते हैं, हम रोज 2 किलो गाली खाते हैं। आइए भैया हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। पिछले 8-10 सालों से भारत के इतिहास को लेकर बड़ी बहस चल रही है। प्रधानमंत्री से लेकर गृहमंत्री अमित शाह तक आए दिन इतिहास को लेकर ज्ञान ठेलते रहते हैं। पिछले दिनों प्रधानमंत्री ने कहा था कि हमें हमारे सूरवीरों का इतिहास नहीं पढ़ाया गया, हमें गलत इतिहास पढ़ाया गया। तभी गृहमंत्री ने कहा कि हमें इतिहास लिखने से कौन रोक सकता है, हम फिर से इतिहास लिखेंगे। सही बात है भैया, लिखिए, कौन रोक सकता है, लिखिए। मगर सवाल यह है कि लिखेंगे कहां से, सोर्स क्या होगा? जो सोर्स थे उन पर आधारित इतिहास तो लिखा जा चुका है, आप अपना वाला कोई नया सोर्स बनाएंगे क्या? प्रधानमंत्री ने कहा कि हमें भारत के वीरों के बारे में नहीं बताया गया, मगर उन्हें साफ-साफ बताना चाहिए कि वो कौन से वीर हैं जिनके बारे में नहीं बताया गया। नाम बताइए, मगर नाम नहीं बताएंगे, क्योंकि नाम बता देंगे तो पता चल जाएगा। इन वीरों के बारे में जो सच है वो तो हम जानते ही हैं, तो जनता को बरगलाने के लिए आधी अधूरी बात की जाती है। हाँ, एक और बात है, गोडसे, सावरकर और इस तरह के कुछ और लोग भी यदि आपके पास हों तो आपके नजर में अगर ये वीर हैं तो इनके बारे में तो जो सच है वो लिखा जा चुका है। इस तरह के कुछ और लोगों को बटोर के, कुछ और तथाकथित वीरों को बटोर के नया इतिहास लिखवा लीजिए। इसी तरह का इतिहास परोसने का दावा करते हुए विवेक अग्निहोत्री ने एक फिल्म बनाई, द कश्मीर फाइल्स। इस फिल्म का प्रचार करने में पूरी की पूरी भाजपा जुट गई। प्रधानमंत्री से लेकर गृहमंत्री तक तमाम कैबिनेट मंत्री और पूरा bjp आईटी सेल 24 घंटे धुआंधार प्रचार करता रहा, मगर इस फिल्म ने एक बार फिर से इंटरनेशनल बेइज्जती करवा दी। इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में जूरी हेड ने द कश्मीर फाइल्स को घटिया प्रोपेगेंडा और अश्लील फिल्म बताया है और ये, ये भी कह दिया है कि समारोह में फिल्म की स्क्रीनिंग देखकर हम लोग हैरान हो गए। ये फिल्म एक प्रोपेगेंडा है और अश्लील है। कश्मीर फाइल्स के बारे में जूरी हेड ने क्या कहा ये सुन लीजिए।
And defaults and evoked uh, vivid discussions.
We were, all of us, uh, disturbed and shocked by the 15th film, by the movie Kashmir Files, that felt to us like a propaganda vulgar movie inappropriate for an artistic competitive section of such a prestigious film festival. I feel totally comfortable to share uh, openly these feelings here with you on stage, since uh, the spirit that we felt in the festival can surely accept also a critical discussion, which is essential for
पत्रकार रणविजय सिंह ने लिखा है कि प्रोपेगेंडा का मतलब होता है अधिप्रचार। प्रोपेगेंडा उन सूचनाओं को कहते हैं जिन्हें फैलाया इसलिए जाता है ताकि बड़े जनसमूह की राय और व्यवहार को प्रभावित किया जा सके, बदला जा सके। प्रोपेगेंडा झूठ आधारित होता है, इसमें डर का इस्तेमाल किया जाता है, इस झूठ को बार बार दोहराया जाता है। कश्मीर के बारे में जिन लोगों ने भी पढ़ा है, देखा है, समझा है, उन सबने कश्मीर फाइल्स फिल्म को पहले ही प्रोपेगेंडा बता दिया था। वहीं अनुपम खेर ने इस मामले को लेकर कहा है कि यह बयान काफी शर्मनाक है, भगवान इन लोगों को सद्बुद्धि दे, पहले तो खुद की सद्बुद्धि के बारे में चिंता करें। इस फिल्म को अश्लील कहना ठीक नहीं है, यह अनुपम खेर ने कहा है। वहीं जूरी बोर्ड ने कहा है कि यह जूरी हेड का निजी बयान है। आपको बता दें कि जूरी शब्द का मतलब होता है जजों का समूह, और कश्मीर फाइल्स को अश्लील प्रोपेगेंडा बताने वाले व्यक्ति इन जजों के समूह के हेड थे, जूरी हेड थे। अब यहां एक सवाल और होता है कि इस फिल्म को असली इतिहास बताकर प्रस्तुत किया गया था, क्या इसी तरह का इतिहास लिखने की इच्छा हमारे प्रधानमंत्री और गृह मंत्री जी जता रहे हैं? अब आपको Asduddin Owaisi की बातें सुनाते हैं, मगर उससे पहले एक महत्वपूर्ण बात जान लीजिए। क्लासरूम में अपनी शिक्षिका को छेड़ते हुए कुछ लड़कों का वीडियो वायरल हुआ था, हमने भी खबर की थी। निगाह प्रवीण ने लिखा है कि अब खबर आ रही है कि मेरठ में बारहवीं की क्लास में शोधों के परिजनों ने शिक्षिका को धमकाया है और मारपीट की धमकी दी है, केस वापस लेने को कह रहे हैं। डियर यूपी पुलिस, आपसे निवेदन है कि परिवार छोड़िए, इनके पूरे खानदान का इलाज कीजिए, कभी I love you जानम मुंह से निकालने की हिम्मत ना करें। जरा सोचिए, सरेआम छेड़खानी के बाद वो महिला खुद ही डिप्रेशन में थी, अब ये आवारा बच्चों का पूरा खानदान उस महिला को प्रताड़ित करने में लगा है। मगर कोई बात नहीं, उत्तर प्रदेश में रामराज्य चल रहा है। अब बात करते हैं Asduddin Owaisi की। चुनावी कार्यक्रम में बोलते हुए ओवैसी ने अरविंद केजरीवाल को बुरी तरह से घेरा है, बिल्किस बानो के मामले को लेकर सवाल पूछा है, इसके साथ ही छोटा रिचार्ज तक बोल दिया।
मैं आज भी पूछ रहा हूं, बताओ केजरीवाल, बिल्किस बानो के बारे में तुम्हारी क्या राय है? बोलो बिल्किस बानो के बारे में तुम्हारी राय क्या है? दिल्ली के डिप्टी चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर से पूछा गया तो उन्हें पूछा गया बिल्किस बानो के ऊपर, तो कहा हम स्कूल बनाते हैं।
पूछा गया बिल्किस बानो का रेप हुआ तो उसने कहा हम टीचर देते हैं। अगर बिल्किस बानो की बेटी जिंदा होती तो शायद वो जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी में अभी पढ़ती रहती होगी। इंसाफ जब तक मजलूमों से नहीं होगा दुनिया में अमन कायम नहीं हो सकता। इंसाफ सबसे होना चाहिए, किसी मजहब का हो, किसी जात का हो। ये आपका दिल्ली के मुख्यमंत्री का चेहरा है कि नोट पर ये फोटो लगा दो, गांधी की भी फोटो रखो और ये फोटो भी रखो। अरे तू गांधी के पैगाम को नहीं समझा। यूनिफॉर्म सिविल कोड पर जीरो, बिल्किस बानो पर खामोशी, मगर बार बार ये बोलते हैं कि नहीं नहीं, इनके जो चमचे हैं जो ओखला में फिरते हैं, ये जो केजरीवाल छोटा रिचार्ज के चमचे हैं, वो बोलते हैं कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, भाजपा को हराना है। मेरे भाई, अंधेरे का अंधेरे से मुकाबला नहीं होता, जुल्म का जुल्म से मुकाबला नहीं होता, अंधेरे का मुकाबला रोशनी से होता है, जहालत का मुकाबला इल्म से होता है। अगर कोई चापलूसी करता है और ये कहता है कि नहीं नहीं मैं केजरीवाल का भक्त हूं, तो तुम केजरीवाल के भी भक्त हो और मोदी के भी भक्त हो तुम लोग, क्योंकि दोनों में कोई फर्क नहीं है, दोनों में कोई फर्क नहीं है। मेरी आपसे गुजारिश है कि पहचानिए इन लोगों को।
देख लिया आपने, Asduddin Owaisi ने जो सवाल पूछे हैं वो वाजिब हैं। मैंने भी अपने वीडियोस में इस पर चर्चा की है। आखिर क्यों केजरीवाल इस तरह के मामलों पर शांत रहते हैं, चुप्पी साध लेते हैं? क्या उन्हें डर है कि bjp वाले उन्हें हिंदू विरोधी कहने लगेंगे? क्या बलात्कारियों का विरोध करने से कोई हिंदू विरोधी हो जाता है? एक सवाल यह भी है कि पिछले ही साल दिल्ली में जबरदस्त दंगे हुए थे। केजरीवाल खुद को दिल्ली वालों का बेटा कहते हैं, मगर उन दंगों को लेकर कभी भी केजरीवाल ने उस तरह से सक्रियता नहीं दिखाई जिस तरह से दिखानी चाहिए थी, कम से कम एक बेटे को दिखानी चाहिए थी। जरा सोचिए, यदि उन दंगों की शुरुआत होते ही केजरीवाल अपना लाव लश्कर लेकर पहुंच जाते या फिर कांग्रेस के लोग ही अपने तमाम नेताओं की फौज लेकर पहुंच जाते तो शायद दर्जनों लोगों की जान बचाई जा सकती थी और दंगाई भाग खड़े होते। सत्ताधारी लोगों से उम्मीद ही क्या की जाए, जब तीन दिन तक दिल्ली जलती रही मगर किसी के मुंह से आवाज नहीं निकली। तीन दिन बाद, तीन दिन बाद जाकर सरकार एक्टिव हुई जब इनका काम पूरा हो गया। प्रधानमंत्री तो नमस्ते ट्रंप में बिजी रहे आज कोई भी अनपढ़ मुंह उठाकर गांधी, नेहरू, पटेल को गालियां दे लेता है, मगर उसको नहीं मालूम वो लोग ऐसे नेता थे जो दंगों के बीच अकेले घुस जाते थे, इस उम्मीद से कि लोग उन्हें देखकर ही शांत हो जाएंगे। ये डर मन में नहीं होता था कि लोग हमें भी मार सकते हैं। देश की आजादी के बाद जब जगह-जगह दंगे होने लगे तो महात्मा गांधी अकेले ही दंगाग्रस्त क्षेत्रों में जाने लगे। उन्हें देखकर लोग हथियार छोड़ भागने लगे। मगर अब तो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का जमाना है, गोदी मीडिया का जमाना है, जिसको चाहे देशद्रोही बता दे, जिसको चाहे भगवान बना दे। तो गोदी मीडिया की गंदगी से बचने के लिए जरूरत है कि जनता मीडिया के हाथों में हो। आपको यदि हमारा कार्यक्रम अच्छा लगता है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाया करिए। इसके साथ ही यदि आप हमारी आर्थिक मदद करना चाहते हैं तो इस बार कोड को स्कैन करके कर सकते हैं। हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।